हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं किस तरह कुर्ती का नाप लेके कटिंग करें। तो दोस्तों हमने यहाँ पर कुर्ती का नाप लिया है, उससे हम करने वाले हैं कटिंग। तो दोस्तों हम सबसे पहले बताते हैं आपको नाप। तो दोस्तों हमने यहाँ पर जो नाप लिया है, इसकी जो लंबाई है वो है उनतालीस इंच, आस्तीन है सत्रह इंच, और दोस्तों यहाँ पर जो शोल्डर है वो है बारह इंच, सीना है यानी चेस्ट वो है साढ़े तैंतीस इंच, दामन कमर है उनतीस इंच, हिप है चौंतीस इंच, दामन है उन्नीस इंच। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पर कपड़ा बिछा रखा है, जैसे हमारा यहाँ पर दामन है उन्नीस इंच, ठीक है। तो हमें कपड़ा किस हिसाब से बिछाना है, जैसे दोस्तों हमारा यहाँ पर दामन है उन्नीस इंच, तो हमें कपड़ा किस हिसाब से बिछाना चाहिए। तो जैसे हमारा उन्नीस का हाफ कर लेंगे साढ़े नौ इंच, और उसके बाद हमें यहाँ दो इंच एक्स्ट्रा ले लेना है इस तरीके से, ठीक है। तो हमारा दोस्तों टोटल हो गया बारह इंच, ठीक है। अब हमने बारह इंच चौड़ा यहाँ पर कपड़ा बिछा लिया है। उसके बाद में हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हमें यहाँ पर लगाना होगा निशान नीचे पल्लू का, इस तरीके से, और हमें यहाँ पर दो इंच देना है नीचे फोल्ड करने के लिए, जिसमें तुरपाई होती है, और उसका भी हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। तो जैसे कि दोस्तों हमारे यहाँ पर इसकी जो लंबाई है वो है उनतालीस इंच, तो हमें यहाँ से जो हमने निशान लगाया था इससे हमें यहाँ से नापना है साढ़े उनतालीस इंच पे हम निशान लगा देंगे, क्योंकि आधा इंच हमारा यहाँ पर मार्जिन में चला जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पर अपनी कंधे उसका आर्मोल का निशान लगाना है। तो दोस्तों आर्मोल का निशान लगाएंगे हम सात इंच पे, क्योंकि इसका सीना है साढ़े तैंतीस इंच, तो हम यहाँ पर सात इंच पे लगा देंगे। उसके बाद हमें नीचे लेना है छः इंच, फिर छः इंच, ठीक है, यानी कि यहाँ से नीचे से हो गया टोटल बारह इंच, कंधी के जहाँ आर्मोल है वहाँ से बारह इंच हो गया। अब हमें क्या करना होगा, यहाँ से निशान लगाना होंगे इस तरीके से। एक निशान के लगाएंगे सबसे ऊपर वाला, दूसरा आर्मोल का, और ये हो गया हमारा कमर का, और ये हो गया हिप वाला निशान जो हिप है, ठीक है, जहाँ से चाक खुलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अब हम सबसे पहले क्या नापेंगे, यहाँ पर नापेंगे शोल्डर। तो शोल्डर है हमारे बारह इंच, तो हम यहाँ पर बारह रख देंगे, मार्जिन वार्जिन हमें कुछ नहीं छोड़ना है, ठीक है। उसके बाद में हमारा जो सीना है यहाँ पर वो है साढ़े तैंतीस इंच, साढ़े तैंतीस का हमें चौथाई कर लेना है, तो आठ चौक बत्तीस तैंतीस, यानी ये हो गया सवा आठ एक सूत। तो दोस्तों यहाँ पर हमने निशान लगा दिया सीने का। अब हमारी जो कमर है वो उनतीस है, तो उनतीस का हम चौथाई कर लेंगे, सात चौक अट्ठाईस उनतीस, यानी सवा सात इंच। अब दोस्तों सवा सात पर हमने यहाँ निशान लगा दिया है। अब हमारी हिप है चौंतीस इंच, तो हम चौंतीस का चौथाई कर लेंगे, तो ये हो गया साढ़े आठ इंच, ठीक है। साढ़े आठ के बाद में हमें यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा लेना है, हमें यहाँ पर दो इंच एक्स्ट्रा लेना है, ठीक है। फिर दो इंच का निशान यहाँ लगा देंगे और सबसे नीचे जो निशान लगाएंगे वो लगाएंगे डेढ़ इंच का, ठीक है। यहाँ दो, यहाँ दो, यहाँ नीचे डेढ़ का, क्योंकि हमारे यहाँ चाक फोल्ड होंगे। उसके बाद में हमारे जो नीचे दामन है वह है उन्नीस इंच, तो यहाँ रखेंगे उन्नीस का हाफ कर लेंगे साढ़े नौ इंच, और यहाँ पर भी डेढ़ इंच रख देंगे इस तरीके से। उसके बाद में हमें यहाँ पर निशान लगा लेना है इस तरीके से। यहाँ पर लेंगे दबाव वाला निशान जो हमारे चाक में फोल्ड होगा, ठीक है। फिर हमें लगा देना है ये वाले निशान एक्स्ट्रा जो मार्जिन छोड़ते हैं अंदर। अब दोस्तों हमारा जो यहाँ पर जो निशान लगाएंगे ये वाला, ये लगाएंगे ढाई इंच पे इस तरीके से, और यहाँ पर आधा इंच को हम आधा इंच टीक गिरा देंगे। उसके बाद में यहाँ हमें दे देना है गोलाई, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमने सारे निशान लगा दिए हैं। सीना है हमारा साढ़े तैंतीस, कमर है उनतीस, हेब है चौंतीस। यहाँ पर हमारे निशान लग चुके हैं। अब हमें क्या करना होगा, हम कर लेंगे इसकी कटिंग। तो दोस्तों इसकी हमने कटिंग कर ली है। हमारे जो निशान है, इन निशानों को हम इस तरीके से निशान उठा लेंगे, निशानों के नीचे, इसके नीचे यहाँ पर निशान उठा लेंगे, ठीक है। तो दोस्तों हमने यहाँ पर बिछा लिया है यहाँ पर इस कपड़े पे अपने सामने को। सामने को बिछाने के बाद में हमें क्या करना होगा, यहाँ पर इस तरीके से निशान लगाएंगे और यहाँ पर हम एक इंच इस कट से एक इंच पीछे को लगा देंगे निशान हल्का सा, और इस तरीके से एक निशान उठा लेंगे। यहाँ दे देंगे हल्की सी गोलाई। वाकई आपको कोई निशान नहीं लगाना है, हमें अपने सामने के बराबर कटिंग कर देना है, क्योंकि हमें यहाँ पर बस बैक एक्स्ट्रा कटिंग करनी है। ये हमारा सामना है इससे यहाँ पर, ठीक है। अब इसको भी हम कटिंग कर लेते हैं। यहाँ लगा देंगे कट, यहाँ पर भी कट लगा देंगे और एक यहाँ कमर पे, ठीक है। उसके बाद में हमें यहाँ नीचे कटिंग कर लेना है जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है। यहाँ भी एक कट लगा देंगे जो फोल्ड करने वाला है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा ये सामना और बैक कटिंग हो चुकी है। अब हमें क्या करना है, इसकी आस्तीन कटिंग करना है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर हमारी जो आस्तीन रह गई है तो हमें आस्तीन कटिंग करना है इस तरीके की कुछ, ये देखिए आप, इस तरीके की हमें यहाँ पर आस्तीन कटिंग करना है। तो वो किस तरह करना होगी, इस तरीके से आप इसको बिछाएंगे इस प्रकार और इस ले लेंगे नाप।
इसकी जो लंबाई है वो है करीब पंद्रह इंच। तो हम यहाँ पर हमने उसमें जो नाप लिया है उसमें रखी है सोलह इंच, तो हम सोलह इंच रखेंगे। और इसकी जो यहाँ पर चौड़ाई रखी है वो हम सेम रखेंगे। इसकी चौड़ाई है करीब हमारी फोल्ड करके नौ इंच, यानी डबल करके अट्ठारह इंच है, ठीक है। तो दोस्तों हम इस तरीके से यहाँ पर इसको कटिंग करेंगे। तो हमने उसके लिए क्या कर रखा है, यहाँ पर डबल करके कपड़े को फोल्ड कर लिया है। ये हमारा उल्टा है, इसके जो अंदर है वो सीधा कपड़ा है। अब इसको हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे, ठीक है। अब हमें इस क्या करना होगा, चाहें तो आप इस तरीके से भी अपनी आस्तीन कटिंग कर सकते हैं। इसको इस प्रकार रख लें और निशान लगा लें। इस तरीके से भी कर, कर सकते हैं आप। लंबाई बढ़ाना चाहें लंबाई बढ़ा लें इस तरीके से, और यहाँ पर निशान लगा सकते हैं। इसको हम हटा लेते हैं। अब हटाने के बाद में अब हमें क्या करना होगा, यहाँ से निशान लगाना होगा ऊपर से ढाई इंच, और ढाई इंच के बाद जो हमने इसका जो आर्मोल रखा था वो रखा था सात इंच, तो हम सात इंच पे यहाँ निशान लगा देंगे। और अब हमें क्या करना होगा, यहाँ पर एक निशान लगाएंगे, एक निशान यहाँ पर लगा देंगे। और निशान लगाने के बाद में यहाँ से हल्की सी दे देंगे गोलाई। गोलाई देने के बाद में इन निशानों को हम थोड़ा तेज़ कर लेते हैं जो आपको दिख जाए सही तरीके से। और जो हमारी ये लंबाई है इससे हम आधा इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे। इसको बिल्कुल सीधा रखना है आपको, ठीक है, गोलाई कुछ नहीं देना है। और जो यहाँ ऊपर से जो खोलना है हमें, वो इसको बटनों से बंद करेंगे। वैसे तो यहाँ से बिल्कुल खुले हुई हैं ये, ठीक है। तो हमें यहाँ पर कटिंग कर देना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर कटिंग कर लेते हैं। इसमें छोड़ देंगे मार्जिन और इसको बिल्कुल सीधा कटिंग करेंगे और बीच में से इनको अलग-अलग कर लेंगे। तो दोस्तों हमारी यहाँ आस्तीन कटिंग हो चुकी है। दोस्तों आने वाली वीडियो जो होएगी इसके बाद वो मैं इसी के आस्तीन की वीडियो अपलोड करूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमारी कटिंग हो चुकी है कंप्लीट। तो दोस्तों दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.